Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो ये है टॉमस एक्विनास मध्य युग का अरस्तु। टॉमस टॉमस एक्विनास संत सेंट टॉमस एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु क्यों कहा जाता है? अरस्तु के राजनीतिक चिंतन को क्रमवत तथा वैज्ञानिक बनाए है। अरस्तु ने क्या किया? जो राजनीतिक चिंतन था उसको क्रमवत और वैज्ञानिक बनाया था, परंतु अरस्तुवाद अछूता पड़ा रहा। अपने विचारों के पोषण हेतु एक्विनास ने जितना अधिक अरस्तु के चिंतन को आधार बनाया, उतना स्वभाव संभवतः अन्य किसी विचारक ने नहीं। एक्विनास क्या था? मूलतः एक धर्मशास्त्र, ईसाई धर्मशास्त्री था। अतः उसने अरस्तुवाद की ईसाइयत की पृष्ठभूमि में विकसित किया। तो उसने क्या किया? अरस्तुवाद को ईसाइयत की पृष्ठभूमि में विकसित किया। उसे ईसाई अरस्तु उचित ही कहा जाता है। नेपल्स ने अपने अध्ययन काल में सर्वप्रथम टॉमस संत टॉमस एक्विनास का अरस्तु के ग्रंथों से परिचय हुआ। एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु कहा जाता है। इसके निम्नलिखित कारण है। फर्स्ट हो गया, एक्विनास ने ईसाई धर्म प्रेरित राजनीतिक दर्शन और अरस्तु के धर्मनिरपेक्ष विचार के विचार दर्शन के मध्य एक सेतु निर्मित कर राजनीतिक चिंतन की महान सेवा की। तो एक्विनास ने क्या किया? ईसाई धर्म प्रेरित राजनीतिक दर्शन और अरस्तु का जो धर्मनिरपेक्ष विचार था, विचार दर्शन के मध्य क्या किया? एक सेतु के निर्मित एक सेतु निर्मित कर राजनीतिक चिंतन की महान सेवा की। उसे उस अंधकारपूर्ण मध्ययुगीन जड़ता से मुक्ति प्रदान की जिसमें उसे तत्कालीन समय की धर्म धर्मांधता ने धकेल दिया था। उसने अपने चिंतन में चिंतन से उसमें वैज्ञानिकता के प्रवेश को सहज बनाया। अतः उसका चिंतन मध्ययुगीन जड़ राजनीतिक चिंतन में वैज्ञानिकता के द्वार प्रवेश द्वार के समान है। दूसरा हो दूसरा हो गया, एक्विनास ने अरस्तु से दूसरी बात जो ग्रहण की वह उसकी विवेक विवेकवादी धारणा है। इस आधार पर उसने यह प्रतिपादन किया कि मानव विवेक के आधार पर प्रकट ज्ञान जो अरस्तु आदि प्राचीन दार्शनिकों ने प्रदान किया, ईसाई धर्मशास्त्रों के विपरीत नहीं है, चाहे उसकी ऊपरी तौर पर उनमें कितना ही विरोधाभास क्यों न दृष्टिगोचर होता हो। तो दूसरा कारण यह है कि उसे टॉमस एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु क्यों कहा जाता है। तीसरा है, ईसाई धर्म के विरुद्ध अरस्तु की तरह ही उसकी मान्यता थी कि राज्य एक स्वाभाविक संगठन है। तो ईसाई धर्म के विरुद्ध क्या था? जैसे अरस्तु की धारणा थी कि मान राज्य क्या है, एक स्वाभाविक संगठन है, उसी तरह इसी का भी था एक्विनास का, तथा श्रेष्ठ जीवन की लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आवश्यक है। राज्य के संबंध में वह अरस्तु के इस मत से सहमत था कि राज्य व्यक्ति की पूर्ण प्राकृतिक आत्म अभिव्यक्ति की प्राप्ति का साधन है, अतः उसके द्वारा निर्मित कानूनों का पालन करना व्यक्ति का नैतिक कर्तव्य है, क्योंकि इस कर्तव्य का निर्वाह करके ही वह आध्यात्मिक उन्नति के लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। तो आध्यात्मिक उन्नति का लक्ष्य राज ये क्या कर सकता है? आदमी राज्य के अंतर्गत ही कर सकता है और उसके निर्मित कानूनों का पालन करके करना और व्यक्ति का क्या है? निर्मित नैतिक कर्तव्य है। संत एक्विनास अरस्तु की तरह ही, ही राजतंत्र कुलीन तंत्र और लोकतंत्र तथा उसके उनके विकृत रूप में राज्यों का वर्गीकरण करता है और उसके समान ही राजतंत्र को सबसे अच्छी शासन व्यवस्था मानता है। तो संत टॉमस एक्विनास अरस्तु की तरह क्या है? राजतंत्र कुलीन तंत्र और लोकतंत्र तथा उसके विकृत रूपों का क्या राज्य में वर्गीकरण करता है तो उसके समान वो क्या मानता है कि राजतंत्र ही सबसे अच्छी शासन व्यवस्था है। यह सही है कि एक्विनास अरस्तु की विचारधारा से प्रभावित है, लेकिन इसके साथ ही वह इसे पूर्ण सत्य नहीं मानता है और उसका उद्देश्य ईसाई धर्म द्वारा प्रतिपादित सत्य के प्रकाश में उसे पूर्णता प्रदान करना है। फॉस्टर के शब्दों में एक्विनास ने अपने अपने दर्शन में प्रारंभ से अंत तक यह सिद्धांत अंगीकार किया कि अरस्तुवाद सत्य है, परंतु पूर्ण सत्य नहीं है। यह सत्य है जहाँ तक कि उस उसे विश्वास की सहायता से उसे विश्वास की सहायता के बिना, उसके विश्वास की सहायता के बिना मानव विवेक से खोजा जा सकता है, परंतु विश्वास ने जो कुछ विवेक से खोज लिया है, लिया था, केवल उसे पूर्ण किया था। इस प्रकार वह दर्शन के प्रत्येक विभाग में यूनानी आधार पर ईसाई भवन खड़ा करता है। संत टॉमस एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु के जा, कहे जाने में कितना औचित्य है, इस संबंध में अधोलिखित तथ्य अवलोकन अवलोकनीय है। उसे किस हद कितना सही है कि उसे मध्य युग का अरस्तु कहना, उसके संबंध में कुछ ये तथ्य हैं। फर्स्ट हो गया, अरस्तु बुद्धिवादी है, वह बुद्धि ज्ञान बुद्धि को ज्ञान का साधन मानता है। टॉमस इस तथ्य को स्वीकार करते हुए भी कहता है कि जो कुछ ऐसे सत्य भी हैं जो बुद्धि से परे हैं और जिनका ज्ञान केवल श्रद्धा व ईश्वर कृपा से ही प्राप्त हो सकता है। दूसरा हो गया, एक्विनास अरस्तु के मानव समाज संबंधी विकारों को स्वीकार करता है। वो अरस्तु के समान मानता है कि मानव समाज की रचना सब व्यक्तियों के हितों के लिए हुई है, पर वह मानव समाज से श्रेष्ठतर स्थान देवी समाज को देता है। तीसरा हो गया, अरस्तु मानव जीवन का लक्ष्य लौकिक सुखों की प्राप्ति मानता है, जबकि एक्विनास जीवन के लक्ष्यों जीवन के दो लक्ष्य मानता है, लौकिक तथा परलौकिक सुख। तो अरस्तु का जो ये क्या मानना था कि लौकिक सुख को ये वो क्या मानता था, मानव जीवन का लक्ष्य, जबकि एक्विनास लौकिक तथा परलौकिक दोनों सुख मानता है। एक्विनास अरस्तु के इस मत से सहमत है कि कानून विवेक का परिणाम है, पर वह कानून में ईश्वर द्वारा दिए जाने वाले शाश्वत और दैवीय कानून को भी शामिल कर देता है।
टामस एक्विनास अरस्तु के दर्शन के इस आधारभूत विचार से सहमत है कि राज्य की उत्पत्ति स्वाभाविक रूप से हुई है। वो अरस्तु के इस विचार से भी सहमत है कि राज्य का उद्देश्य नागरिकों को शुभ जीवन की प्राप्ति में सहायता देना है। पर शुभ जीवन पर इस प्रकार का होना चाहिए कि जिसमें मोक्ष की प्राप्ति हो सके। इसके लिए थॉमस ने चर्च को आवश्यक बताया है। एक्विनास का महत्व इसलिए है कि उसने अरस्तु के वैज्ञानिक राजनीतिक चिंतन और आस्थावादी ईसाई राजनीतिक चिंतन में समन्वय स्थापित किया, जिससे कि वे दोनों अपना परस्पर विरोधी रूप खोकर एक दूसरे के पूरक बन जाते हैं। इस तरह उसके संपूर्ण चिंतन पर हमें अरस्तु के चिंतन की छाप स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो एक्विनास का महत्व इसलिए है कि क्योंकि उसने क्या किया कि जो अरस्तु का वैज्ञानिक राजनीतिक चिंतन और आस्थावादी ईसाई राजनीतिक चिंतन में उसने क्या किया, समन्वय स्थापित किया, जिससे कि वे दोनों परस्पर विरोधी रूप होकर क्या एक दूसरे के पूरक बन जाते हैं। इस तरह उसके जो संपूर्ण राजनीतिक चिंतन है उस पर हमें क्या अरस्तु के चिंतन की छाप दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स ये हो गया एक्विनास को मध्य सर सॉरी सेंट थॉमस एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु क्यों कहा जाता है, उसके बारे में हो गया video. Thanks for watching this video. If you like this video please subscribe my channel and like share and comment on this video.